आज JK News Today में हमारे साथ मौजूद हैं अपनी पार्टी के चीफ सैयद Altaf Bukhari. उनकी चार साल की पार्टी है, लेकिन हंगामा kashmir की सियासत में बरपा दिया है। आज हम उनसे दो तीन तीखे सवाल करेंगे। बुखारी साहब, आपका स्वागत है।
आदाब अरुण जी।
आज मैं पहले सवाल इस, आप इलेक्शन लड़ रहे हैं लोकसभा, आपके कैंडिडेट्स श्रीनगर और अनंतनाग कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इस वक्त लोकसभा इलेक्शन, जबकि हम असेंबली इलेक्शंस का इंतज़ार कर रहे थे, इसका मुद्दा क्या है?
हाँ।
आपका इलेक्शन लड़ने का मकसद क्या है?
देखिए, फैक्ट ये है कि चूँकि पार्लियामेंट इलेक्शन अनाउंस हो गए और हमारे लिए तो ये पहला मौका है लोगों के पास जाना। हम, हमारी पार्टी जब बनी उसके बाद तो कोई ना असम्बली का हुआ ना इसका इलेक्शन हुआ पार्लियामेंट का, तो हमने कहा it is good testing waters कि आखिरकार जो मेहनत हमने की है चार साल लोगों में, हम वाहिद जमात थी जो हर जगह पहुंची लोगों के पास, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स अपने किए, जुलूस जलसे सभाएँ सब करते रहे, तो हम पहुँचे। तो हमने कहा ये हमारे लिए बेहतरीन मौका है टेस्टिंग वाटर्स कि हम कहाँ हैं, हम कहाँ हैं, क्या जो ग्राउंड पे हमने मेहनत की है कहीं वो विजिबल भी है, या जो चीज़ें हमने कंसेशंस लाए या जो हमारी दिक्कतें थी वो हमने लाई तो दिल्ली से ही, आ, मोदी सरकार से ही लाई या मोदी साहब से खुद लाई या होम मिनिस्टर से लाई। आप नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ मानिए या ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़, यही तो मेन इमोशनल मुद्दे थे तीन सौ सत्तर पैंतीस से उठने के बाद। या फिर नौ नौजवान बुज़ुर्ग जो बाहर के जेलों में थे उनका वापस आना यहाँ, ऐसे कितने सारे मुद्दे थे। आपको याद है डिमोलिशंस जब हुई, वो रुकवाना, वो लीजेस कैंसिल होने का, तो बहुत सारे मुद्दे हैं। अब चार साल में तो मुझे इत, मैंने कभी रिकॉर्ड पे तो सब है, लेकिन मैंने कभी इसको गिनने के लिए नहीं किया, लोगों की आसाइशें कम, आ, ये दिक्कतें कम करने के लिए काम किया।
बुखारी साहब, एक चीज़ है कि जो आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, दो सीटों पे आप लड़ रहे हैं, एक सीट पे आपने पीपल्स कॉन्फ्रेंस को सपोर्ट किया है। इस सारे मंज़र का मतलब क्या है?
देखिए, मैं आपको बड़े वसूख से बताऊंगा, बड़ा मैं कोई आ, पर्दे में बात नहीं रखता हूँ। अगर हम नॉर्थ में, क्योंकि हमने तो नॉर्थ साउथ सेंट्रल सब जगह मेहनत की, Jammu में भी मेहनत की, आ, आपका खते पीर पंचाल जिसको कहते हैं वहाँ पर भी मेहनत की, चिनाब में भी मेहनत की और Jammu खिते में भी मेहनत की।
जी।
तो जब हमने इलेक्शंस का सोचा तो फैक्चुअली ये था कि लेट अस टेस्ट वाटर्स, हमारी पोजीशन कैसी क्या है। तो नॉर्थ में जिस वक्त ये हुआ, मेरी पूरी जमात इस हक में थी कि हमें लड़ना चाहिए सब जगह, ताकि यहाँ पर भी पता लगे कि कितने असेंबली सीटों में हम सबकत हासिल कर सकते हैं। इसी तरह सेंट्रल में, इसी तरह साउथ में या खित्ता पीर पंचाल में या Jammu में। लेकिन फिर बार बार जो डिस्कशन हमारी आपस में हुए, हमने कहा कि देखिए हमें कंसनट्रेटेडली एक या दो सीटों पर लड़ना चाहिए, और अगर कहीं पर हमारे सपोर्ट से कोई और आ, पार्टी उन ट्रेडिशनल जमातों को हरा सकती है जिन्होंने पचहत्तर साल लोगों को धोखे में रखा, इमोशनल सियासत में रखा, मुख्तलिफ़ चीज़ों में रखा, तो हमें एक नई सियासत वाला कोई और भी अगर होगा उसको, मैं आपको वसूख से बताऊं, अगर हम दोनों जमातें पीपल्स कॉन्फ्रेंस और अपनी पार्टी नॉर्थ में लड़ती तो डिवीज़न ऑफ वोट्स का एज उन रिवायती जमातों की तरफ जाता।
जी।
तो मुझे लगता है क्योंकि हमारा सेल्फ इंटरेस्ट नहीं है, लोगों का इंटरेस्ट है, तो हमने कहा लोगों को एक नई रिप्रेजेंटेशन चाहिए वहाँ, ये नहीं ट्रेडिशनल जमातों से खासकर kashmir में लोग बड़े नाराज़ हैं, बहुत नाराज़ हैं, तो इसलिए उस नई सियासत के लिए शायद हमें एक सीट वहाँ हमने छोड़ दी। मेरा अपना काडर बड़ा उसमें आ, ये नाराज़ रहा, लेकिन अल्टीमेटली फिर होता ही है कि सब we made them all understand और we are all backing Mister Sajjad Gani Lone for that seat.
National Conference और पीडीपी ये 370 हटने के पहले की पार्टी से, नेशनल कॉन्फ्रेंस तो 1938 से चल रही है और 1999 में पीडीपी आई थी। आपकी पार्टी 2020 में आई, first party after abrogation of article 370। उस पर आपने बहुत कहा है कि लोगों के पास कोई दरवाज़ा नहीं था खटकाने के लिए, आपने दरवाजे खोले। लेकिन सवाल ये उठता है कि इन रिवायती पार्टियों का जो स्लोगन है या जो उनका मंशूर है और आपका जो मंशूर है उस पर कहाँ पे टेस्टिंग ऑफ वाटर्स है?
देखिए मैं बताऊंगा, अगर आपने देखा होगा जोशी साहब, हमारे मंशूर में बड़ी चीज़ें क्लियरली हैं। देखिए जब हम आए तो कोर एजेंडा था restoration of statehood, protection of jobs, protection of land rights for the domiciles of Jammu and Kashmir.
और था हमारे नौजवान बुज़ुर्ग जो केसों में बंद है, फिर अलग अलग वक्त पे अलग अलग मुद्दे उठे। आज एक बहुत बड़ा मुद्दा है, वेरिफिकेशन बट नहीं मिल रही हैं, जॉब्स इनको मिले हैं, वेरिफिकेशन नहीं कर रहे हैं, तो ये सब मुद्दे गवर्नमेंट ऑफ india के साथ ही हल करने हैं।
जी।
और हम कहते हैं हमारा मुकद्दर हिंदुस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, there is no second thought on it. हम न ऑटोनॉमी की बात कहते हैं, न सेल्फ रूल की बात कहते हैं, न माजरा शुमारी की बात कहते हैं। Means there is no ambiguity on this that we are part of the this great country and the constitution has given us certain rights. We'll see that everything is implemented. Our people get benefit of all their rights.
तो आप
और जो ट्रेडिशनल पार्टियां हैं वो अभी भी कोई कहती है जनाब हम तो सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ रहे हैं, कोई कहता है सौ साल की लड़ाई है। मजाक करने वाली बात है। हमारे लोग ने जानें गंवाई इसमें, हमारे बच्चों का फ्यूचर ख़राब हुआ, सब कुछ ख़राब हुआ।
क्या ये माने आप बहुत बार इस बात को कह चुके हैं कि Jammu Kashmir का मुकद्दर हिंदुस्तान के साथ है, तो बात जो आप कहते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ये फैसला हो चुका था, तो 370 हटने के बाद इसमें क्या अंतर आया, ये क्या फ़र्क आया इसमें?
जी, मुझे लगता है 370 हटने के बाद एक डर सा पैदा हो गया था कि अब शायद हमारी डेमोग्राफिक चेंजेस हो जाएंगी, और वो भी इन्हीं रिवायती जमातों ने वो डर पैदा किया था। और फिर यहाँ हमारी नौकरियाँ बच्चों को नहीं मिलेंगी, बाहर से लोग आएंगे, और ज़मीनें हमें वैसे भी we are land scarce, तो लैंड जब बाहर के लोग आएंगे तो बच्चों का फ्यूचर कैसे होगा, आज से दस साल बाद क्या होगा। तो हमने इसी पे काम किया कि ये डर कैसे दूर किया जाए। और मुझे खुशी है कि जब हम वज़ीर आज़म हिंद के पास गए और जब हम होम मिनिस्टर के पास गए, दे अंडरस्टूड our point. क्यों अगर वो उन्होंने ये अंडरस्टैंड हमारा पॉइंट नहीं किया होता, जो जमात 370 और 35 ए उठाती है वो फिर आपको प्रोटेक्शन ऑफ जॉब्स पे नोटिफिकेशन दे दे और लैंड पे दे दे, तो ये वो इतना बड़ा फैसला उनके लिए था।
और लैंड
शायद चूंकि यहाँ लड़ा कोई नहीं इसके लिए, कोई तहरीक नहीं उठी, कोई आ, बच्चे हमारे कुर्बान नहीं हुए जैसे हर चीज़ में हुए, तो इसलिए लोगों को इसकी अहमियत अभी समझ शायद नहीं आ रही और इतना कंफ्यूज कर रही है ये ट्रेडिशनल पार्टी उनको। हमने तो in effect virtually without naming it 370 हमने तो बेनिफिट वही वापस लाया, वही वापस लाया।
राइट है
और फिर डेमोग्राफी पे भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा you are inalienable part of this country, एक इंच नहीं कहीं जा सकता, हम क्यों करें, क्या आप ही लोग खाली मुसलमान हो? बीस करोड़ तो हिंदुस्तान में वैसे भी मुसलमान हैं। तो मुझे देखिए, मैं आपको सच बताऊं, जो मैंने पाँच साल में देखा, जिस तरह से अमन अमान आया, जिस तरह से आज आप देख रहे हैं डेवलपमेंटल काम भी हुए और टूरिस्ट आ रहा है, एक्टिविटी एक चल रही है, नॉर्मल सी चल रही है, सिनेमा खुल गए, दूसरी चीज़ें, मजहबी भी कोई मजहबी हमें तनाव नहीं है वहाँ, कोई ऐसा तनाव नहीं है, तो मैं क्यों नहीं इस वज़ीर आज़म को बैक करूँ? जब इस इस वज़ीर आज़म ने Jammu कश्मीर के लोगों के लिए हमें बैक किया, हम कोई बहुत पॉपुलर लोग तो थे नहीं, मैं आपको हो गए कि ठीक है साहब, ऑनेस्ट लोग थे, हम पे कोई घपलाबाजी नहीं थी, हम पे कोई ऐसा ये नहीं था, लोगों में इमेज हमारी अच्छी थी। तो अगर प्राइम मिनिस्टर ने हमारे कंसर्न्स को समझ के हम हम पे यकीन करके वो चीज़ें रेस्टोर की अपने लोगों के लिए, हम तो आंख बंद करके कहते हैं हम वज़ीर आज़म को सपोर्ट करेंगे। अगर हमारे लोग कामयाब हो जाते हैं हम डेफिनेटली सपोर्ट करेंगे। और इसमें मुझे कोई शर्म नहीं, मुझे कोई A team, B team, C team, D team, इनसे फ़र्क क्या पड़ता है। मेरी पार्टी है, इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है, बल्ला मेरा आ, निशान है, तो ये कहते रहें, कहने से कहने से क्या फ़र्क होगा मुझे। अगर मैं अब रोज़ रोज़ इनका ये ये सुनता जाऊं तो मैंने इनको बोला चलो हूँ, बताओ इसके आगे क्या। और एक इन्होंने शेर आया, शेर आया, शेर आया, बीजेपी को बाहर रखना है। मुझे लगता है प्राइम मिनिस्टर, देखिए असली जो बड़े लीडर होते हैं ना, उनका विजन भी बहुत बड़ा होता है। तो उन्होंने फैसला ही ऐसा किया कि यार जम्मू कश्मीर में उठाते नहीं है, अब ये किस शेर को बाहर रखेंगे। अब ये शेर दिखाते थे ना, देवर दिस वाज ओनली, वरना छः साल से वही सात साल से जब से गवर्नर रूल लगा तो बीजेपी का ही रूल है ना, किसी को मस्जिद जाना बंद तो नहीं किया कि कोई ऐसा तो नहीं हुआ, बल्कि क्रेडिट जाता है, एक बच्चा नहीं मरा, एक बच्चे की आंखें अंधी नहीं हुई, पैलेट नहीं चला, ये नहीं चला।
हाँ। चले
तो मुझे लगता है ये शायद उनकी, मैं मानता हूँ सियासी सूझबूझ और यही कहते हैं ना प्रैग्मेटिज्म का हिस्सा हो कि भैया ये शेर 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 है, उस कहते हैं फिलहाल शेर नहीं जाएगा वहाँ करे।
नहीं, आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए, लेकिन आई मीन आज जो कश्मीर की तीन लोकसभा सीट्स हैं उस पर सारी रीजनल पार्टीज ही लड़ रही हैं।
अच्छा है ना,
और नेशनल पार्टीज एब्सेंट हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस कहती है कांग्रेस के साथ अलायंस है, तो बीजेपी ने, आपने जैसे कहा कि शेर आया शेर आया, उन्होंने शेर को ही टेम कर लिया। लेकिन ultimately post abrogation of article 370 ये क्या मैसेज देगा कश्मीर को?
मुझे लगता है it is also reassuring In a way of reassuring people of Jammu and Kashmir, we are not there to occupy you. हमारा कोई ऐसा मकसद नहीं है। मुझे लगता है बीजेपी ने बड़ा टैक्टफुली कम्युनिकेट किया, kashmir से कोई भी जमात आए हमें एक्सेप्टेबल है।
हम्म।
हाँ, जिन लोगों ने आपके बच्चे मारे, वो अननोन गनमैन जिसे कहते थे, निशानदेही तो पहली बार हुई।
हम्म।
देखो, हम सब कहते थे ना, नामालूम बंदूक बरदार ने मारा। Home minister of a country saying, और जिसकी दुनिया नोटिस लेती है, ये तो ऐसा नहीं है कि कोई जनाब फुटबॉल के मैच में बोला गया या कहीं बोला गया। एक क्लोजर ऑफ दोज पीपल, जो लोग, जिन लोगों के बच्चे मारे, जिन लोगों के बुज़ुर्ग मारे, जिन लोगों की बहनें माएँ सब उजड़ गईं, और जिनको कहते थे इनका कोई पता नहीं, अननोन गनमैन ने, at least the home minister has given closure to those families कि now it is known that this unknown gunman was a National Conference government sponsored और a PDP government sponsored और अ कांग्रेस गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड। तो कम अज़ कम क्लोजर तो अब उनको मिलेगा ना। आज तक उनकी रूह वहाँ पे जो गए उनकी रूह तड़प रही थी, और जो जिंदा थे कहते थे यार ये नामालूम, हमें हमारा बच्चा ये किस नामालूम ने मारा। अब पता लग गई, होम मिनिस्टर ने बड़ा एहसान किया ये कह के, और ये भी कह के कि बंदूक कहाँ से आया, क्यों हम सब कहते थे यार बॉर्डरों पे बड़ा कंट्रोल है, बंदूक कहाँ से आ रहा है। तो उन्होंने वो भी कहा कि हाथ में ये बंदूक भी इन्होंने नहीं थमाया। तो वो पता ही आपको गवर्नमेंट के पास कितनी सोर्सेज फिर होती हैं जो गवर्नमेंटों में होते हैं।
अल्ताफ साहब, आखिरी सवाल आपसे, पोस्ट एब्रोगेशन आर्टिकल 370 आपने अपना एक विजन दिया, लेकिन आगे 2024 के ये लोकसभा इलेक्शंस के बाद आप क्या देखते हैं kashmir कहाँ पे होगा?
देखिए, जहाँ तक मैं देखता हूँ, जो प्राइम मिनिस्टर के बयानात को सुनते हैं, होम मिनिस्टर के बयानात को सुनते हैं, और जो हम ट्रेंड, नेशनल ट्रेंड देख रहे हैं, लगता है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब वापस आ रहे हैं। मुझे मेरे मुझे ये लगता है ये एक सुनहरी मौका है Jammu Kashmir को अपनी statehood वापस लाने में। यही नहीं, मैं आपको आज पहली बार आपके साथ ही बता रहा हूँ, मैं अपने लोगों से वादा करता हूँ, statehood ही नहीं State cadre भी वापस आया। ये एगमुट वगमुट नहीं चलेगा, ना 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 ना, ये नहीं चलेगा, ये हम वापस लेके आएंगे, अपना State cadre भी वापस आएगा इंशाअल्लाह। ये बच्चों की वेरिफिकेशन के मसले जो है उनका भी हल निकालेंगे। और ख़ुद ही होम मिनिस्टर साहब ने वादा किया लोगों को, एस्पा भी उठेगा। तो I see a bright future for my younger generation.
वो तो उन्होंने कहा।
और मैं आश्वासन देना चाहता हूँ Jammu Kashmir के लोगों को, और ख़ासकर वादी में और पीर खित्ते पीर पंचाल में, हमारे लिए वोट करो, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से दिल्ली वालों के साथ मिल के हम इंश्योर करेंगे कि हमारी statehood भी वापस आ जाए, हमारा काडर भी वापस आ जाए, जो हमारा स्टेट का काडर है और हमारा जो बच्चों की वेरिफिकेशन है या जो हीनियस क्राइम्स में मुलविस नहीं है, वो एक नॉर्मल सी ज़िंदगी फिर से बहाल करें। हम भी खुशी खुशी जिए, हमारा यूथ भी खुशी खुशी जाए, पूरा हिंदुस्तान देखे। कहते हैं ना, डॉक्टर इकबाल ने फरमाया था, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा।
अच्छा हिंदुस्तान।
उसी हिंदुस्तान के बुलबुल हम हैं, उसी यही गुलिस्तान हमारा है और हम उसके बुलबुल हैं।
अल्ताफ़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया JK News Today के साथ बातचीत करने का। एक बार फिर आपसे शुक्रिया।
शुक्रिया।